नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel J S topic study में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम भिन्न संख्याओं का जोड़, घटाना, गुणा और भाग चारों को एक ही वीडियो में सीखने वाले हैं, बहुत ही सिंपल तरीके से, क्योंकि बहुत सारे बच्चे YouTube पर सर्च करते रहते हैं कि भिन्न का जोड़, घटाना, गुणा और भाग हमें सीखना है। तो दोस्तों आप सभी की डिमांड पर आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि भिन्न संख्याओं का जोड़, घटाना, गुणा और भाग कैसे किया जाता है। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर दो सवाल भिन्न का जोड़ करने के लिए करेंगे, ठीक है, और दो सवाल हैं इनमें हम सीखेंगे भिन्न का घटाना कैसे किया जाता है। फिर इसके बाद में हमारे पास में दो सवाल ऐसे हैं जिनमें हम भिन्न का गुणा सीखेंगे और दो सवाल ऐसे हैं जिनमें हम भिन्न का भाग सीखेंगे। ठीक है, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, सारी चीजें आपको बहुत ही अच्छे से यहां पर समझाई जाने वाली है। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम सीखते हैं भिन्न का जोड़। ठीक है, तो भिन्न का जोड़ हल करने से पहले मैं आपको बता दूं कि भिन्न का जोड़ जो होता है ना वो दो टाइप का होता है। ठीक है, जैसे कि हमारा पहला टाइप है दो बटा तीन प्लस चार बटा तीन। यहां पर देखिए नीचे वाली जो संख्या है वो सेम है, ठीक है, लेकिन दूसरे सवाल में देखिए यहां पर क्या है दो बटा तीन प्लस चार बटे पांच, यानी नीचे वाली संख्या यहां पर सेम नहीं है। ठीक है, तो जब नीचे वाली संख्या सेम होती है ना तब सवाल हल करना बहुत आसान होता है। ठीक है, कैसे करना है देखो भैया, जब हमने देख लिया नीचे वाली संख्या सेम है तो हम क्या करेंगे, सिंपली एक लाइन खींचेंगे ऐसे और जो संख्या नीचे लिखी हुई है उसको नीचे लिख देंगे। ठीक है, यानी तीन लिखा हुआ था, अब यहां पर क्या है दो, तो ये हमने लिखा दो, बीच में क्या है प्लस, तो ये हमने लगाया प्लस, और ऊपर यहां पर क्या है चार, तो ये लिखा चार। ठीक, अब क्या करेंगे, ऊपर क्या है चार और दो छह, तो ये हो गया छह और बटे में कितना है तीन, बस यही हमारा आंसर आ गया है। अब चाहे तो हम इसको काट सकते हैं, तीन एकम तीन और तीन दूनी छह, मतलब कितना आ गया है दो बटे एक, मतलब कि हमारा आंसर आ गया है दो। देखिए कितना आसान था। जब नीचे वाली संख्या सेम हो तो हमें क्या करना है, सिंपली एक लाइन खींचना है, उसके नीचे लिख देना है जो संख्या हमें दी गई है वो, और ऊपर वाली संख्याओं को जोड़ देना है, हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है, और जब हमारे पास में दो अलग अलग संख्याएं यानी नीचे की संख्या सेम ना हो तब हम क्या करेंगे, देखो तब हम करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई। ठीक है, इसका मल्टीप्लाई करो यहां पर और इसका मल्टीप्लाई करो यहां पर। ठीक है, तो पांच दूनी कितना हो जाएगा दस, तो ये हमने लिखा दस, बीच में यहां पर है प्लस तो हमने लिखा प्लस। ठीक है, अब इसके बाद में इनका गुणा करो तो चार तिया हो जाएगा बारह, तो ये हमने लिखा बारह। ठीक, अब नीचे जो संख्या है इनको मल्टीप्लाई कर दो तो पांच तिया कितना हो जाएगा पंद्रह, तो ये हमने लिखा पंद्रह। ठीक है, समझ में आया हमने क्या किया, क्रॉस मल्टीप्लाई। देखिए पांच दूनी दस, ये दस आया, इसके बाद में तीन चौके बारह, तो ये आया हमारा बारह। अब नीचे वाली जो संख्या है इनको भी गुणा करके हमने नीचे लिख दिया तो पांच तिया पंद्रह, बस। अब हमें क्या करना है, इसको सॉल्व कर देना है। तो बारह और दस हो जाएंगे हमारे कितने बाईस, तो ये हो गया बाईस, और नीचे पंद्रह था तो ये आ गया पंद्रह, और बाईस बटा पंद्रह यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। देखिए कितना आसान था। चलिए अब हम सीखते हैं कि भाई भिन्न का घटाना कैसे किया जाएगा। ठीक है, तो ये रहे हमारे भिन्न के घटाना के सवाल, तो इनको कैसे करना है देखिए यहाँ पर भी वही सिचुएशन है, यानी दो हमारी ऐसी संख्या है जिनकी नीचे वाली संख्या क्या है सेम है और यहाँ पर सेम नहीं है, तो हमें वैसे ही करना है जैसे हमने अभी जोड़ के सवालों को किया था। ठीक है, तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर तीन है तो एक लाइन खींचेंगे, नीचे क्या है तीन है तो हमने तीन लिखा, यहाँ पर पाँच है तो पाँच लिखा, बीच में माइनस है तो माइनस, यहाँ पर दो है तो दो, ठीक है। अब पाँच में से दो जाएंगे कितने बचेंगे तीन, और बटे में यहाँ पर कितना है तीन, तीन से तीन कट जाएगा, क्या बचेगा एक। तो यही एक जो है हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, ठीक है। समझ में आया। चलिए अब आते हैं इस पर। अब यहां पर देखिए नीचे वाली संख्या क्या है, सेम नहीं है, तो आप क्या करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, ठीक है। इसका यहां पर करो, इसका यहां पर करो, तो पांच छक्का तीस, तो ये हो गया हमारा तीस, बीच में माइनस है तो माइनस, सात दूनी हो जाएगा चौदह, तो ये हो गया चौदह, बटे इन दोनों को मल्टीप्लाई, सात पन्ने हो जाएगा पैंतीस, तो ये हो गया पैंतीस, ठीक है। तीस में से चौदह जाएंगे कितने बचेंगे, तो तीस में से चौदह जाएंगे तो हमारे बचेंगे सोलह, तो ये हो गया सोलह और बटे में आ गया पैंतीस, तो हमारा आंसर कितना आ गया सोलह बटे पैंतीस, और यही हमारा क्या हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो भिन्न का जोड़ और घटाना आप समझ गए। चलिए अब हम सीखते हैं भिन्न का गुणा और भाग कैसे करते हैं, ठीक। तो यहाँ पर भी देखिए भिन्न का जो गुणा है वो मैंने दो टाइप का लिया है। पहले हम दो भिन्नों को आपस में गुणा करेंगे, फिर इसके बाद में हम तीन भिन्नों को आपस में गुणा करेंगे, ठीक है। तो चलिए भैया सबसे पहले हम क्या करते हैं, जब भी हम भिन्न का गुणा करते हैं ना, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, नीचे वाली किसी भी संख्या से हम ऊपर वाली कोई भी संख्या काट सकते हैं अगर वो कट रही है तो, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए तीन एकम तीन, तीस सात इक्कीस, तो देखिए तीन से ये भी कट गया, ये भी कट गया, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए दो एकम दो और दो चौके आठ, ठीक है। अब जो जो बचा हुआ है उसको हम लिख लेंगे। यहाँ पर बचा हुआ है चार और नीचे बचा हुआ है एक गुणा, यहाँ पर बचा हुआ है सात और यहाँ पर नीचे बचा हुआ है एक, ठीक है। अब क्या करेंगे, सीधे सीधे गुणा करेंगे, इसका गुणा यहाँ पर, इसका गुणा यहाँ पर, ठीक है। तो सात चौके हो जाएगा अट्ठाईस और एक का गुणा एक में करेंगे तो आएगा एक, ठीक है। और एक से भाग लगाएंगे तो कितना आएगा, अट्ठाईस ही आएगा। तो यहाँ पर हमारा आंसर कितना आ गया है, अट्ठाईस आ गया है, ठीक है। चलिए अब हम तीन तीन भिन्नों को आपस में गुणा करना सीखेंगे, ठीक है। चलिए अब देखिए भैया क्या करेंगे, देखो सबसे पहले चेक करिए क्या नीचे वाली किसी भी संख्या से ऊपर वाली कोई भी संख्या कट रही है। अगर कट रही है तो पहले उसको काटेंगे। तो देखिए यहाँ पर तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, कट गया ना। अब देखिए क्या कोई और संख्या कट रही है, नहीं कट रही है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, सीधे सीधे गुणा करेंगे। तो यहाँ पर आ गया हमारा चार बटे पाँच गुणा, यहाँ पर आ गया हमारा बारह बटे एक गुणा, यहाँ पर आ गया हमारा दो बटे पाँच, ठीक है। अब कोई संख्या नहीं कट रही है तो सीधे सीधे गुणा, इसका यहाँ पर, इसका यहाँ पर, इसका यहाँ पर और इसका यहाँ पर, ठीक है। तो बारह चौके अड़तालीस, अड़तालीस दूनी कितने हो जाएंगे, हम यहाँ पर लिख देते हैं अड़तालीस गुणा दो, ठीक है। इसके बाद देखिए पाँच पंजे पच्चीस, तो ये आ गया हमारा पच्चीस। तो यहाँ पर देखिए आठ दूनी सोलह की छः हासिल एक, इसके बाद में चार दूनी आठ और एक नौ, कितना हो गया छियानवे और बटे पच्चीस। तो यहाँ पर हमारा आंसर आ गया है छियानवे बटे पच्चीस, ठीक है। समझ में आया। तो अब आप यहाँ पर भिन्न का गुणा करना भी सीख गए हैं, ठीक है। अब हम सीखेंगे कि भिन्न संख्याओं का भाग कैसे किया जाता है। भाग को आप ध्यान से देखिएगा क्योंकि बहुत सारे बच्चे भाग के सवालों में ही गलतियां कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए पहला जो सवाल है इसमें हमें दिया गया है नौ बटे सात। अच्छा, एक बात मैं आपको बता दूं कि जब भी हम भिन्न के भाग को करते हैं तो हम डायरेक्टली भाग नहीं करते हैं, जो भाग होता है उसको हम गुणा में कन्वर्ट कर लेते हैं और फिर उसको हल करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर भी हम वही करेंगे। देखो सबसे पहले क्या है नौ बटे सात, तो ये हमने लिखा नौ बटे सात। अब जो भाग का चिन्ह है ना इसको हम क्या करेंगे, गुणा में कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है। तो ये हमने लगाया गुणा का निशान। अब देखिए भाग का उल्टा है गुणा, ठीक है, मतलब भाग को हमने उल्टा कर दिया। तो इसी प्रकार जब भाग का चिन्ह उल्टा हुआ है तो इसके आगे जो संख्या है वो भी क्या हो जाएगी, उलट जाएगी, मतलब अट्ठाईस चला जाएगा ऊपर, ठीक है, और चौवन आ जाएगा हमारा नीचे, तो ये आ गया चौवन, ठीक। अब ये हमारा एक भिन्न का गुणा का सवाल बन गया है और गुणा हमने अभी पहले किया है, तो जैसे हमने गुणा किया था सेम वैसे ही इसको करेंगे, ठीक। तो यहाँ पर देखिए काट देते हैं, सात एकम सात, सात चौके अट्ठाईस, ठीक है। इसके बाद देखिए नौ एकम नौ, ठीक है, और नौ छक्के चौवन, ठीक। क्या क्या बचा हुआ है भाई, यहाँ पर तो बचा एक बटा एक गुणा, यहाँ पर बचा है चार बटे छः, ठीक है। अब देखिए इसको भी हम काट सकते हैं, दो दूनी चार और दो तिया छः, तो अब हमारे पास में बचा है एक बटा एक गुणा दो बटा तीन। अब इसका गुणा यहाँ पर करो, इसका यहाँ पर, ठीक है। तो गुणा करेंगे तो क्या आ जाएगा, दो बटे तीन आ जाएगा, और यही दो बटे तीन हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। समझ में आया। चलिए अब हम क्या करते हैं भाई, इनको आपस में गुणा सॉरी भाग करेंगे, ठीक। तो यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, जो भाग का चिन्ह है इसको गुणा में कन्वर्ट करेंगे। तो चलिए कर लेते हैं। तो ये तो हो गया हमारा दो बटे तीन, ये जो भाग है इसको हम कर देंगे गुणा, ठीक है। अब इसके आगे जो संख्या इसको पलट देंगे, मतलब पांच आ जाएगा ऊपर, ठीक है, और चार आ जाएगा नीचे। फिर यहाँ पर जो भाग है इसको बनाएंगे गुणा, और इसके आगे जो संख्या इसको पलट दो तो तीन चला जाएगा ऊपर और दो आ जाएगा हमारा नीचे, ठीक है। चलिए अब देखिए तीन से हमारा तीन कट गया, ठीक है, दो से हमारा दो कट गया, ठीक। अब देखिए कुछ भी नहीं बचा, ये तो हमारे कट ही गए हैं। अब यहाँ पर क्या बचा है, पांच बटे चार, तो पांच बटे चार ही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से हम भिन्न संख्याओं का जोड़ घटाना गुणा और भाग करते हैं। I hope आपको बहुत अच्छे से समझ में भी आ गया होगा। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।